नमस्कार साथियों, सालों से BLO के कार्य में लगे 300 से अधिक शिक्षकों को स्कूल भेजने की हो रही है तैयारी। हालाँकि यह अपडेट आ रही है भोपाल जिले से और अगर देखा जाए तो मध्य प्रदेश के विभिन्न जिलों में इसी प्रकार से जो शिक्षक हैं वह BLO के कार्य में लगे हुए हैं और स्कूल के अध्यापन कार्य से आ, मैं इतना समय नहीं देते हैं तो इस प्रकार की कार्रवाइयाँ अन्य जिलों में होना चाहिए। साथियों, क्या है अपडेट जानते हैं। जैसे कि पिछले कई सालों से BLO के कार्य में लगे स्कूलों से गायब शिक्षकों को शालाओं में वापस बुलाने की तैयारी की जा रही है। करीब 300 ऐसे शिक्षक हैं जो लंबे समय से BLO का कार्य के नाम पर स्कूलों में नहीं पहुँचते हैं और इन्हें वापस विद्यालय बुलाने के लिए जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय द्वारा कलेक्टर को प्रस्ताव भेजा जा रहा है। कारण भी यह है कि नियम है कि उनके अनुसार शिक्षक काम नहीं कर रहे हैं और नियम यही है कि मतदाता सूची का कार्य करने के साथ साथ शिक्षकों को बच्चों को पढ़ाना भी होगा, लेकिन सालों से इस नियम का पालन करने से दूर हैं। और जिला शिक्षा अधिकारी अंजनी त्रिपाठी ने कहा है कि परीक्षाओं का समय नज़दीक है और कक्षाओं में बच्चों का शिक्षकों की ज़रूरत है और इस कारण से जिला कलेक्टर को पत्र लिखा है जा रहा है। वहीं BLO के कार्य में लगे शिक्षकों को स्कूल में भेजा जाएगा। तो साथियों, ये थी एक बड़ी अपडेट। वहीं देखा जाए तो इस प्रकार के कई जिलों में शिक्षक BLO के कार्य में संलग्न हैं और मोस्टली अगर देखा जाए तो हाई स्कूलों के जो शिक्षक लगे हैं जो कि अब बोर्ड परीक्षाएँ नज़दीक है, तो ऐसे शिक्षकों को मुक्त किया जाना चाहिए। साथियों, इसमें जानते हैं सभी जिलों में शिक्षकों को होना चाहिए इस कार्य से मुक्त, राठौर ने कहा है। साथियों, ये बहुत अच्छा स्टेटमेंट है जैसा कि दिया गया है। मध्य प्रदेश के शिक्षक संघ के महामंत्री छत्रवीर सिंह राठौर का कहना है कि जिस प्रकार भोपाल जिला शिक्षा अधिकारी द्वारा शिक्षकों को स्कूल में भेजने का प्रस्ताव कलेक्टर को भेजा जा रहा है, ठीक वैसे ही व्यवस्था हर जिले में शिक्षा अधिकारियों को करना चाहिए। राठौर कहते हैं कि प्रदेश भर में तो करीब बीस हजार शिक्षक यह कार्य में के नाम करने पर स्कूलों से दूर हैं। अगर यह शिक्षक विद्यालय में पहुंचते हैं तो न सिर्फ बच्चों को पढ़ाई बेहतर होगी वही बल्कि उनका उत्कृष्ट परीक्षा परिणाम भी बनेगा। तो साथियों, ये बहुत अच्छी अपडेट है और BLO कार्य में संलग्न शिक्षकों को स्कूल में भेजा जाना चाहिए और इस प्रकार से स्कूल में शैक्षणिक व्यवस्था में सुधार होगा। साथियों, आपकी क्या राय है हमें कमेंट्स में जरूर लिखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय मध्य प्रदेश।